वेलकम बैक, I am Udhamin Sir from DSL Institute, Dr. Mukherjee Nagar Delhi मेरे प्यारे दोस्त, आज आपको मैं सिखा रहा हूँ एक संटेंस तुम हिंदी मिलो और उस एक संटेंस को तुम कई तरह से अंगरेजी में आप बोल सकते हो आप एक संटेंस को कितने तरह से बोल सकते हो वही मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ जितने मर्जी हो आप एक संटेंस को चार, पांच, छे तरह से बोल सकते हो और इससे होगा क्या? इससे होगा कि आपकी speaking, fluency बेतर होगा क्योंकि जब दिमाग में, whenever comes your mind any types of sentence, at first, what comes? हिंदी, तो पहले दिमाग में हिंदी आता है and we are translating into English हम लोग उसे translate करते हैं अंग्रेजी में then we try to speak तब क्या होता है? कि प्रावलम बढ़ जाता है ऐसे कुछ sentences मैं आपको दे रहा हूँ जिसको आप बोलोगे तो आराम से sentence आपके अपने हो जाएंगे तो एक-एक करके देखते हैं एक-एक sentence को काईक तरीके से पहला sentence है जैसे बोलना हो भोजन हमारी आपसकता है भोजन हमारी आपसकता है अब इसको देखिए आप कितने तरीके से बोल सकते हैं पहला तरीका we can't go without food है ना? we can't go without food भोजन हमारी अब सकता है food is our weakness भोजन हमारी अब सकता है food is our weakness food is our need भोजन हमारी अब सकता है food is our dead need food is our dead need food हमारी अब सकता है it is very hard to live without food it is very hard to live without food देख रहे हैं आप इसको अगला संदिश देखो यह मेरा यह मोबाइल मेरा है यह यह मेरा मोबाइल है तो आपको बोलना हो This is my mobile This mobile belongs to me This mobile is mine I am the owner of this mobile एक sentence को कई तरीके से आप बोल सकते हो इस तरीके से आप आपका personality improve हो जागा बस पूरे भारत में फैलाने के जरुवत है अगर बोलना हो आपको क्या हुआ आपको क्या हुआ What happened to you What happened to you What's illing you What's wrong with you What's the problem with you What's the problem with you आपको क्या हुआ What's the problem with you देखे हो आप एक sentence मैं लिया और कितने तरीके से बोल रहा हूं अगर बोलना हो क्या चल रहा है या बोलना हो क्या हो रहा है कैसे बोलेंगे इसको क्या चल रहा है या क्या हो रहा है यह आये दिन हम लोग दिन भर किसने किसी को बोलते रहते हैं कि भाई क्या चल रहा है भाई क्या हो रहा है तो आप इसको अंगरेजिम कैसे बोलेंगे what's going on what's going on क्या चल रहा है या क्या हो रहा है what's going on what's happening what is happening what is what's the latest what's the latest what's up what's up कितना मज़दार है क्या चल रहा है what's up what's running on what's running on क्या चल रहा है क्या हो रहा है what's up what's running on इस तरह से आप बहतर सिख सकते हो जैसे आपको बोलना हो यह असपस्ट है यह असपस्ट है इसको अंगरेजी में कैसे बोलेंगे कितने तरह से तो यह असपस्ट है it is clear it is lucid it is apparent it is understood it is obvious तब देख पा रहे हो एक sentence कितने तरीके से बोलते हैं और आपके जरुवत क्या है उन हर बच्चों को मदद करिए और दीजिए हर बच्चों को ताकि हर बच्चा सिख पाए मैं आपसे सहमत नहीं हूँ अगर आपको बोलना है कि मैं आपसे सहमत नहीं हूँ तो आपको बोलना है I don't agree with you क्या बोलें I don't support you I don't support you या बोलिये my ego is not with you my ego is not with you या फिर बोलिये I differ from you about it I differ from you about it I differ from you about it इस तरह से आप इसको बोल सकते हैं अगला सुने इस क्या बोलेंगे आज आप खुश नजर आ रहे हैं आज आप खुश नजर आ रहे हैं तो इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे बाई और कितने तरीके से बोलेंगे आज आप खुश नजर आ रहे हैं You look happy today You look happy today और बोल सकते हैं You appear to be happy today You appear to be happy today और बोल सकते हैं You seem to be happy today You seem to be happy today या बोल सकते हैं Happiness is playing on your lips today Happiness is playing on your lips today आज आप खुश नजर आ रहे हैं Happiness is playing on your lips today तो मेरे प्यारे दोस्त प्यारे बच्चे इस तरह sentence आप हजारों बोल सकते हैं एक छोटे छोटे वीडियो जो मैं आपको दे रहा हूं एक हजारों के काम में आएंगे और सारे बच्चों को पूरे भारत में इसको फैलानी की जरूरत है तो देखा आपने और इस तरह से हम लोगों करना क्या है एक एक संटेंस को लेना है और एक संटेंस लेकर के हजारों संटेंस बोलने हैं और इसको आप नहों तो याद कर जाओ और डे टू लाइफ में इसको बोलो जितना आप बोलोगे जब एक संटेंस को कोई मित्र तुम हिसाब के साथ